दोस्तो आज के वीडियो काफी important है, काफी interesting है, क्योंकि आज का वीडियो हमारे एक और comparison वीडियो है, Physiotherapy, BPT और BSNASING का, तो दोस्तो ये वीडियो काफी interesting होने वाला है, वीडियो में बने रही है, वीडियो को starting से last तक देखते रहें, वेल्कम एक टू चैनल वनसाम गाइस, तो हम बात करें, comparison between BPT, Physiotherapy and BSNASING, so what is Physiotherapy, Physiotherapy एक ऐसा science है, जहाँ पर cure, prevent and rehabilitation of physically challenged people, या disabled people, किया जाता है, तो यह है Physiotherapy, अब बात करते हैं, नर्सिंग की, तो नर्सिंग एक ऐसा कोर्स है, जहाँ पर नर्सिंग के principles और कुछ scientific principles आपको सिखाया जाते हैं, in order to care the patient, तो इस फिजो थेरापी and BSNASING, तो यह दोनों भी undergraduate course है, यूजी courses है, third thing is duration, अब दोनों भी courses का duration है, लगबख four years to four and half years, अब four and four and half years, इसमें internship include है, तो four and half years दोनों भी courses में, अगर internship नहीं हो, वो college पे, university पे depend करता है, हर बार इसका circular होता है, वो change होता है, तो इसलिए four years to four and half years, यह इसका course का duration है, हमें जब job में करते हैं, तो फिर हमें salary कितनी होगी, तो BSNASING complete करने के बाद, आपको salary कितनी होगी, और BPT करने के बाद, फिजो थेरापी करने के बाद, आपको salary कितनी होगी, और वो depend करेगा, आप कौन से institute से आते हो, और कौन से institute में काम करते हो, उसी तरह, BSNASING में भी वह है, अगर आप clinical में काम करते हो, तो पेमेंट अलग है, और अगर आप tutorship करते हो, तो उसका भी payment अलग है, तो criteria अलग अलग है, बात करते है, higher studies, BSNASING के बाद, आप higher study कर सकते ह हो या नहीं, BPT, physiotherapy कम्लेट करने के बाद के आप higher studies कर सकते हो या नहीं, तो ज़रूर आप higher studies कर सकते हो, BPT के बाद आप MPT कर सकते हो, BSNASING के बाद आप MSNASING कर सकते हो, दोनों में भी आप PhD कर सकते हो, तो higher study के काफी जादा scope से, तो अलग-अलग subjects में historically master's degree ले सकते हो, उसक के आल भास करते हैs, जोब प्रफपिल की, हुब पी पी के पात, फीजियो धरखे के पात आपकी जोब प्रफटर लोगी, जाइक फिजिंटलफ एधिए इंस पॉमकें फिजि़ियो Fitness होते होती हैं, RH, सेंटर में आप काम कर सकते हो दिर उसके आलवा you can be the therapy manager तो यह job profile होती है after completing physiotherapy अगर हम बात करें BS nursing की तो BS nursing में you can be a nursing tutor you can be a clinical instructor lecturer advisor nursing director और काफी ज्यादा scopes